हमारे समाज में थोड़ा अलग हट कर किस्ते भी सामने आते रहते हैं उस लड़के की हाइट करीब धाई फिट होती है वह मामूली काम करके अपना जीवन बसर करता है और साधी करना चाहता है उसकी साधी की ख्वाहिस ने लोगों को गुदगुदा दिया और वह सोसल मीडिय पर छा गए अजीम मनसूरी को आज लोग उनके नाम से जानते हैं लेकिन इसमें वह समाजिक पहलू भी छिपा है जिससे समाज को अपनी सोच बदलने की जरूरत है अजीम मनसूरी उत्तर प्रदेश के कैराना कस्वे के रहने वाले हैं बच्पन में एक समय के बाद उनका क पढ़ना कम हो गया था परिजनों ने उन्हें उसी रूप में स्विकार किया वह अचानक तब सुर्खियों में आ गए जब वह अपनी साधी कराने की मांग को लेकर सीधे महिला थाने पहुँच गए उनकी साधी का सपना पूरा करने के लिए उन्हें घोडी पर भी बैठा दिया गया और उनका वीडियो वाइरल हो गया इसके बाद उनके लिए रिस्ते आने लगे अधिक जादी तो वही पिने वही तो इस दिखा था आपको चैनल के लड़की है यह जे बैठाने आचाओ माले जेमिन ने जब बचावेगा रहा है तो वहां पर तैसे आजाएंगे अब यार से बोल रहा है है अधिवार से पोल रहा है प्यार प्यार करोगे प्यार में उनके ही जैसे कदवाली एक लड़की के साथ तै हो गया अब वहे अपनी दुलहन को हेलिकॉप्टर से लाना चाहते हैं अजीम सीधे सच्चे और नेक दिल इनसान है यह उनकी बातों से भी पता चलता है अजीम की साधी को मजाकिया अंदाज में लिया गया ऐसे कदवाले लोगों को अमोमन समाज में मुश्किलों का सामना करना पड़ता है एक दोर था जब ऐसे लोगों को सरकस में भेजने का निने लिया जाता था यानि दूसरों को हसाना ही उनकी जिन्दगी हुआ करती थी लेकिन अब ऐसा नहीं है ऐसा मामने सरीर वाले अजीम जैसे तमाम लोग होते हैं समाज की भी यह जिम्मेदारी होनी चाहिए कि वह ऐसे लोगों का मजाक ना बना कर उन्हें भावातमक तोर पर सपोर्ट करें क्योंकि वह भी आपकी और हमारी तरह जिन्दगी जीने का तरह हुंगा